Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं PassageBasedQuestions की, और ये जो पैसेज होने वाला है wound और injury से रिलेटेड होने वाला है। तो बहुत कुछ आज के इस video में हम जानेंगे और ये बेसिकली एट्थ पार्ट है, इससे पहले ऑलरेडी सेवन पार्ट्स आ चुके हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने देख रखा है होगा, अगर नहीं देखा है तो ज़रूर से जाकर देखिएगा, बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट था उनमें, बहुत कुछ हमने उसमें डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम पैसेज को पढ़कर समझें तो बेसिकली पैसेज में बोला गया है एक वायोलेंट डेथ का केस हुआ था, 57 ईयर ओल्ड मैन के साथ भी इनकी डेथ हुई थी। इनकी जब अटॉप्सी करी गई थी तो अटॉप्सी ने रिवील किया था जो डिफॉर्मेशन है right side of the head, मतलब जो हेड का राइट साइड है उस साइड में डिफॉर्मेशन हुआ है और total 23 slash stab and cut wounds देखने को मिले थे और इनके साथ साथ कुछ कॉन्ट्यूज्ड लेसरेशंस भी वहाँ पर अवेलेबल थे। ठीक है, और ये सारे जो मैंने आपको वुंड्स बताए ये उनके स्कैल्प पे ही आइडेंटिफाई हुए थे, साथ में उनके फेस पर भी दिख रहे थे एंड नेक, मतलब उनके हेड, मतलब स्कैल्प, फेस एंड नेक, ये तीनों ही जगह पर अवेलेबल थे। इसके साथ में कुछ सुपरफिशियल एब्रेशंस और ब्रूसेस भी देखने को मिले थे उनकी स्किन पर। साथ में जब इमीडिएट द जब उसको आइडेंटिफाई किया गया था तो उस टाइम पर ये पता चला जो इमीडिएट कॉज ऑफ डेथ है वो हुआ है क्योंकि उनका एक्सटेंसिव ब्रेन कॉन्ट्यूजन हुआ है उस टाइम पर, जिसकी वजह से जो उनका न्यूरोक्रेनियम पार्ट था उसमें फ्रेगमेंटेशन हो गए थे। ठीक है, तो इसकी वजह से उस इंडिविजुअल की डेथ हुई थी। तो ये पूरा प्रॉपर केस है। अब इसको सॉल्व कैसे किया जाएगा, तो वो सारे जब ये इनके वुंड्स वगैरह होंगे, इनका एनालिसिस करी जाएगी तो उसके बेसिस पर उसका पूरा आइडेंटिफिकेशन होगा। ठीक है, अब इसके लास्ट में एक लाइन थी जो कि बता रही थी किस तरह से डेथ हुई है, तो वो चीज़ मैंने इसमें से हटा दिया है क्योंकि उसी पर बेस्ड मैंने एक क्वेश्चन को फ्रेम करा हुआ है। ठीक है, तो अभी आगे चलते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चंस के बारे में। सो, सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आता है, according to the passage stab wounds along with the laceration is found on the dead body, so which among the following may be the tool used by the culprit to make the injury. जब हमने पैसेज को पढ़ा था तो वहाँ पर हमने देखा था, उसे बताया गया था जो डेड बॉडी थी उनके जो हेड का राइट पोर्शन था वहाँ पर कुछ इंजरीज देखने को मिली थी। जैसे कि ये आपका हेड है तो ये मान लीजिए ये राइट साइड है, तो इस राइट साइड में स्कैल्प पर, फेस पर और नेक पर स्टैब वुंड्स मिले थे और वो जो स्टैब वुंड्स थे उनके साथ साथ में लेसरेशन भी अवेलेबल था। ठीक है, तो अब यहाँ पर ये चीज़ बतानी है कि इसमें से कौन सा ऐसा सस्पेक्टेड टूल हो सकता है जिसकी हेल्प से वो injury कॉज करी गई होगी। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो टूल होते हैं ये होते क्या हैं।
सो, सबसे पहले अगर हम बात करें हैचेट की, तो हैचेट जो रहता है एक तरह का आपका ऐसा टूल होता है जो हैमर के जैसे दिखने में होता है, लेकिन साथ साथ में उसमें कटिंग करने के लिए भी एक शार्प एज होती है। तो ये जो टूल होता है कुछ इस तरह से होता है, इसमें ये हैंडल लगा है बीच में। अब इसका एक जो एज है ये बहुत शार्प होता है, जहाँ से आप कट कर सकते हैं आराम से, बहुत शार्प होता है। सेकेंड साइड जो होती है वो बिल्कुल आपके हैमर की जैसे होती है, ठीक है। जिस तरह से आपका हैमर दिखने में होता है, अगर आप उससे किसी को मारेंगे तो वहाँ पर आपका ना तो लेसरेशन बनेगा ना तो आपका कट बनेगा। वो बेसिकली वहाँ पर आपके जो टिश्यूज़ होते हैं वो आपका बिल्कुल वहाँ पे टिश्यूज़ होते हैं वो प्रॉपरली डैमेज हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका इस तरह का एक हैमर साइड रहती है, एक साइड बहुत शार्प रहती है, ये आपका हैचेट कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें चिज़ल की, तो जो चिज़ल होता है ये कुछ इस तरह का टूल होता है। ये आपका हैंडल है इसका, ये हैंडल है और ये जो एज है ये बहुत शार्प होती है। तो इसको अगर हिंदी में बात करें तो हिंदी में इसको छेनी कहा जाता है, ठीक है। तो यही इसका जो इंग्लिश नाम बात करें तो इंग्लिश में इसको चिज़ल बोलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर एक्स की, तो एक्स बेसिकली आपने हिंदी में नाम सुना होगा कुल्हाड़ी। तो जो कुल्हाड़ी होती है उसी को हम बोलते हैं एक्स, ठीक है। ये जो एक्स होता है ये कुछ इस तरह का टूल होता है जहाँ पर एक साइड जो रहती है वो बहुत शार्प होती है, लेकिन शार्प तो होती है, अगर हम उसको साइड से देखें तो ये मान लीजिए शार्प साइड है और जब ये पीछे साइड में जाती है तो हल्का सा इसमें थिकनेस आती रहती है, ठीक है। तो जब इस टूल का यूज़ बहुत ही हार्ड करा जाएगा और जब ये जो शार्प एज है इसके अंदर मतलब जो स्किन है जो भी चीज़ें वो उसको भी क्रॉस कर जाती है, तो उस कंडीशन में आपको लेसरेशन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। ये जो आपने टूल बताया था, मैंने आपको हैचेट बताया, जो आपका चिजल था ये बताया, तो इनके जो एंड होते हैं वो बहुत शार्प होते हैं, तो उस कंडीशन में लेसरेशन देखना उतना पॉसिबल नहीं हो पाता है। लेकिन जो एक्स रहती है इसका जो आपका स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत शार्प होता है, तो जनरली आपका कट wound ही देखने को मिलता है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा हार्श तरह से बहुत ज़्यादा फोर्स के साथ में अप्लाई करा जाता है, जब कुल्हाड़ी जो रहती है उसका एक्स का जो बैक साइड रहता है वो भी बहुत ज़्यादा शार्पली उस पर एप्लीकेबल होता है, तो उस कंडीशन में आपका कभी-कभी उसमें लेसरेशंस भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। इतना हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें ट्रॉवेल की, तो ट्रॉवेल को अगर हम देखें तो कुछ इस तरह का आपका टूल होता है। ये आपने जो कंस्ट्रक्शन वर्क्स होते हैं तो वहाँ पर इसका यूज़ प्लास्टर करने के लिए यूज़ करा जाता है। हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में इसको कन्नी बोलते हैं, ठीक है। तो ये होता है आपका ट्रॉवेल। तो ये भी बहुत शार्प ही रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा कट करने वाला शार्प नहीं होता है, लेकिन बहुत थिन रहता है ये, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें साइथ की, तो जो साइथ होता है इसको हम हिंदी में दराती बोलते हैं, या फिर जो सिक्कल रहता है कुछ उस तरह का इसका शेप होता है। बेसिकली अगर हम इसके शेप की बात करें तो ये कुछ इस तरह से रहता है और इसमें ये हैंडल अटैच रहता है, ठीक है।
तो जो आपके खेत रहते हैं, तो जो फार्मिंग होती थी पहले टाइम पर, तो उससे जब खेत की जुताई होनी होती थी तो उसके लिए ये टूल का यूज़ करा जाता था, ताकि जो आपकी लैंड की जो मिट्टी रहती थी तो वो प्रॉपरली आपका थोड़ा सा उसमें एरेशन प्रोवाइड करवाई जा सके, ताकि उसमें ऑक्सीजन जो है वो नीचे तक जा सके, ठीक है। तो उसके लिए ये आपका इस तरह का टूल यूज़ होता है जिसको हम साइथ बोलते हैं। और ये जो आपकी ये जो साइड रहती है ये बहुत ज़्यादा शार्प रहती है और बहुत पतली रहती है, ठीक है। तो ये चीज़ साइथ होती है, तो यहाँ से भी आपके लेसरेशन का बनना उतना पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका जो एक्स है वो ही एक ऐसा टूल है जो आपका स्टैब wound के साथ साथ लेसरेशन भी कॉज करता है। तो ये करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब यहाँ पर ये मैंने जितने भी ऑप्शंस बाकी के लिए हैं तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपके नेट के एग्जाम में आ सकते हैं, तो वहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ ऐसे यहाँ पर टूल्स को इंक्लूड किया है। आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है, मैच करना है बेसिकली। तो यहाँ पर आपका जो कॉलम वन है वहाँ पर कॉज ऑफ डेथ दे रखी है, कॉलम टू में आपका कलर बता रखा है, तो वहाँ पर आपको मैच करना है कि अगर किस तरह की डेथ होगी तो उसकी वजह से आपको बॉडी में कौन सा कलर का विजुअलाइजेशन होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ओपियम पॉइजनिंग की, तो जब भी ओपियम की पॉइजनिंग होती है तो उस कंडीशन में आपकी जो भी डेड बॉडी होगी वहाँ पर आपको ग्रेश या फिर ब्लैक कलर आपको दिखेगा, मतलब ग्रेश ब्लैक कलर आपको विजुअलाइज होगा। तो ए का करेक्ट मैच हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर से। नेक्स्ट अगर हम बात करें मेथहीमोग्लोबिनीमिया, मेथहीमोग्लोबिनेमिया जो रहता है जब भी इसकी पॉइजनिंग होती है तो उस कंडीशन में आपको हमेशा ब्राउनिश रेड कलर विजुअलाइज होगा। बर्निंग कोल्ड की बात करें तो बर्निंग कोल्ड की वजह से आपको चेरी रेड नज़र आएगा। बर्निंग या फिर कोल्ड, मतलब बहुत ज़्यादा बर्निंग की वजह से डेथ हुई है या फिर बहुत ज़्यादा कोल्ड की वजह से डेथ हुई है, तो उस कंडीशन में जो बॉडी का कलर होगा वो चेरी रेड का विजुअलाइजेशन देगा। इसके साथ साथ बर्निंग और कोल्ड के अलावा अगर कार्बन मोनोऑक्साइड यानी कि सीओ की पॉइजनिंग है तो उस कंडीशन में भी आपको चेरी रेड डिस्कलरेशन ही नज़र आएगा, ठीक है। इतना हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें सेप्टिक एबॉर्शन की, तो सेप्टिक एबॉर्शन वाली कंडीशन है, उस वजह से डेथ हुई है, तो उसमें भी आपको जो कलर नज़र आएगा वो एक ही ऑप्शन बचा है, ब्राउन और पेल ब्रॉन्ज मॉटलिंग, ये चीज़ आपको नज़र आएगी। तो इस अकॉर्डिंग जो करेक्ट मैच हो जाएगा ए की पेयरिंग फोर के साथ में, तो वो आपका यहाँ भी है, वो आपका यहाँ भी है। नेक्स्ट बाकी तो आपका ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। नेक्स्ट अगर हम बात करें बर्निंग और कोल्ड की, तो डी जो है आपका सेकंड के साथ में जाएगा, यानी कि आपका बी का जो डी का जो मैच है वो डी के साथ सेकंड का हो जाएगा, तो ये आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, और डी गलत हो जाएगा क्योंकि इसका वन से मैच कर रहे हैं। बाकी भी चेक कर लेते हैं।
बी का आपका थ्री के साथ में है और सी का आपका फर्स्ट के साथ में, तो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। ठीक है, आगे मूव करते हैं। यहाँ पर कुछ आपकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रखी है मैंने, एक तो और जिसकी जो कलरिंग है वो आपका सामने सामने लिखा हुआ है। उसके अलावा अगर हम बात करें कि आपका जो ओपियम पॉइजनिंग है वो तो सिंपल है कि ओपियम किसी ने खिला दिया किसी को तो उसकी डेथ हो गई। बर्निंग और कोल्ड सेम वही चीज़ है। अगर हम बात करें यहाँ पर मैथमो मैथहीमोग्लोबिनीमिया की, तो ये एक तरह का ब्लड डिसऑर्डर होता है जहाँ पर आपकी जो एबनॉर्मल अमाउंट ऑफ मेथहीमोग्लोबिन होता है इसका प्रोडक्शन होने लगता है, और जब इसका प्रोडक्शन बहुत ह्यूज अमाउंट में होता है, बहुत ज़्यादा होने लगता है, तो उसकी वजह से जब डेथ होती है उसको हम मेथहीमोग्लोबिनीमिया कहते हैं और शॉर्ट में इसको M E T H B कहते हैं। कलर इसका ब्राउनिश रेड होता है। ठीक है, उसके अलावा नेक्स्ट अगर हम बात करें सेप्टिक अबॉर्शन की, तो ये एक तरह का सीरियस यूट्राइन इन्फेक्शन होता है ड्यूरिंग और शॉर्टली बिफोर और आफ्टर एन एबॉर्शन। मतलब कोई भी पेरेंट्स हैं अगर उनको चाइल्ड का एबॉर्शन करवाना होता है तो उस कंडीशन में अगर एबॉर्शन के टाइम से पहले या एबॉर्शन के टाइम के बाद अगर सीरियस यूट्राइन इन्फेक्शन होता है और उसकी वजह से डेथ होती है तो उस कंडीशन में जो बॉडी का कलर आपको विजुअलाइज होगा वो ब्राउन पेल ब्रॉन्ज मोटलिंग नज़र आएगी। ठीक है, इतना हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर थ्री की, तो यहाँ पर पूछा गया है wound against wounds that is caused by the, basically assertion reason है तो असर्शन में बोला गया है wound that is caused by the skin rubbing against a rough surface is known as abrasion. So basically simple सा है, अगर कोई भी स्किन सरफेस है अगर उसकी रबिंग किसी हार्श सरफेस के साथ में होती है तो उसकी वजह से जो wound कॉज होता है वो एब्रेशन ही बनता है। तो ये बिल्कुल सही है, असर्शन आपका करेक्ट है। रीज़न की बात करें तो रीज़न में पूछा गया है कि जो grazed, scratch and patterned abrasion, मतलब जो चीज़ें होती हैं ये एब्रेशन की टाइप है, तो ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि जो ग्रेज्ड एब्रेशन होता है, स्क्रैच होता है और पैटर्न होता है, ये बेसिकली एब्रेशन के तीन तरह के टाइप होते हैं। तो आपका both assertion and reason statement one and two both are correct. ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें बेसिकली यहाँ पर ये ऑप्शन आपका थोड़ा सा गलत है, स्टेटमेंट वन और टू की जगह पर ये आपका असर्शन और रीज़न होना चाहिए था। ठीक है, आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अ, उससे पहले आपको कुछ इन्फॉर्मेशन। सो बेसिकली अगर हम बात करें स्क्रैच एब्रेशन की तो सिंपल सा है, इसको हम लीनियर एब्रेशन भी कहते हैं। ये बेसिकली जब टेंजेंशियल फोर्स अप्लाई होता है आपकी एपिडर्मिस पर उसको हम स्क्रैच एब्रेशन बोलते हैं। ग्रेज्ड एब्रेशन की बात करें तो इसको हम ब्रश एब्रेशन भी कहते हैं। और ये बेसिकली जब किसी स्किन का कांटेक्ट किसी बहुत ज़्यादा रफ सरफेस या फिर, अ, कोई फ्रिक्शन अगर लगता है बहुत ही ज़्यादा रफ सरफेस के बीच में और उनके बीच में ड्रैगिंग होती है काफ़ी टाइम तक, जिसकी वजह से जो आपकी एपिडर्मिस होती है वो उसकी वो स्क्रैपिंग उसकी हो जाती है, मतलब आपकी जो एपिडर्मिस होती है वो स्क्रैप आउट होके बिल्कुल आपकी हट जाती है। तो उस तरह की जो चीज़ें रहती हैं वो आपकी ग्रेज्ड एब्रेशन कहलाता है। और ये जनरली आपका जो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स होते हैं उसमें देखने को मिलता है। और जो आपका स्क्रैच एब्रेशन होता है इसके अगर हम सिंपल से एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे कि आपके नेल्स की वजह से आपके स्किन में अगर स्क्रैच बन जाता है तो वो आपका स्क्रैच एब्रेशन कहलाता है। ठीक है, आगे मूव करते हैं। नेक्स्ट है आपका patterned abrasion. So patterned abrasion जो होता है ये बेसिकली परपेंडिकुलर फोर्स जब एपिडर्मिस पर अप्लाई होता है उसकी वजह से कॉज होता है। और इसको हम फर्दर दो तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है आपका प्रेशर एब्रेजन और दूसरा होता है आपका इम्पैक्ट एब्रेजन। प्रेशर एब्रेजन की बात करें तो ये बेसिकली प्रोलॉन्ग्ड कंप्रेशन होता है एपिडर्मिस के ऊपर, मतलब एपिडर्मिस के ऊपर काफ़ी टाइम तक बहुत ज़्यादा प्रेशर लगा है और उसके बाद में उसमें ड्रैगिंग हुई है, उसके बाद में उसमें ड्रैगिंग हुई है जिसकी वजह से आपका एब्रेजन कॉज, कॉज हुआ है, तो वो आपका प्रेशर एब्रेजन कहलाता है। इम्पैक्ट एब्रेजन की बात करें तो ये बेसिकली डिपेंड करता है duration of contact with the offending object, मतलब कि जो भी आपका ऑफेंडिंग ऑब्जेक्ट है उसके साथ में आपकी स्किन का कितने टाइम तक कांटेक्ट रहा था, तो उसकी वजह से जो आपका injury कॉज होती है वो आपकी इम्पैक्ट एब्रेजन कहलाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका पैटर्न एब्रेजन, उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा। आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और यहाँ पर पूछा गया है which among the following information can not be determined by analysing bruise. So basically bruise जो एक wound कॉज होता है, wound होता है, उसमें अगर वो कॉज हुआ है तो उसकी हेल्प से हम कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन है जो डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। सो बेसिकली ब्रूज की अगर हम बात करें तो ये जो आपका ब्रूज रहता है ये एब्रेजन से थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि मान लीजिए ये आपकी स्किन सरफेस है, अब स्किन सरफेस जो है आपकी ये किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा हार्डली डैमेज हुई। डैमेज का मतलब मान लीजिए कि किसी ने बहुत ज़ोर से कुछ मार दिया, उस कंडीशन में जो आपकी जिस सरफेस पर मारा होगा उसका स्किन का कलर वहाँ से चेंज हो जाएगा। कलर चेंज क्यों होगा? क्योंकि वहाँ पर के जो टिश्यूज़ होंगे, जो वेन्स होंगी, वो सारी थोड़ा थोड़ा डैमेज होते हैं। वेन्स का मतलब है जो आपकी छोटी छोटी सी आर्टरीज़ वगैरह रहती हैं उस पर्टिकुलर प्लेस पर, बहुत ज़्यादा नहीं, जो बेसिकली जो टिश्यूज़ होते हैं उसी में डैमेज होता है। ठीक है, तो जब वो चीज़ डैमेज हो जाती है तो उसकी वजह से उस पर्टिकुलर जगह पर आपका कलर चेंज हो जाता है, आपका नॉर्मल स्किन से आपका डार्क ब्लैक इमीडिएटली आपको नज़र आता है। ठीक है, इमीडिएटली मतलब ज़ीरो टू टू डेज़ के अप्रॉक्स आपको वो चीज़ नज़र आएगी। तो ये चीज़ आपकी ब्रूज कहलाती है, मतलब किसी सरफेस के साथ में बहुत ज़्यादा हार्ड कॉन्टैक्ट हुआ, वो आपका प्रेशर भी अप्लाई, अगर प्रेशर बहुत ज़्यादा अप्लाई था, बहुत टाइम तक कॉन्टैक्ट में था, तो वो सारी चीज़ें उसकी वजह से आपका अलग अलग कंडीशन रहती है, तो उस तरह से आपका ब्रूज कॉज होता है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि ऐसी कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो कि हम ब्रूज की हेल्प से, ब्रूज का एग्जामिनेशन करके डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। सो बेसिकली इसका डेप्थ से कोई खास लेना देना नहीं, तो डेप्थ हम नहीं आइडेंटिफाई कर पाएंगे। टाइम ऑफ injury हम बता सकते हैं क्योंकि कलर का वेरिएशन होता है, कलर चेंज होता है, तो उसकी हेल्प से हम टाइम ऑफ injury बता सकते हैं।
डायरेक्शन ऑफ injury बेसिकली यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी फ्रिक्शन वगैरह तो लगा नहीं है, तो उसकी वजह से हम डायरेक्शन भी नहीं बता पाएंगे, ठीक है। तो आपका डेप्थ ऑफ injury हम नहीं बता सकते, हम डायरेक्शन ऑफ injury नहीं बता सकते। डिग्री ऑफ वायलेंस की बात करें तो ये हम डेफिनेटली बता सकते हैं कि कितने डिग्री तक वायोलेंस था, मतलब कि कितना ज़्यादा डैमेज कॉज हुआ है, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर ये फाइंड आउट कर पाएंगे कि डिग्री ऑफ वायोलेंस क्या था। ये ब्रूज का एनालिसिस करके हम बता सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number 1 and option number 3, जो कि आपकी, जिसकी हेल्प से हम ब्रूज का एनालिसिस नहीं कर पाएंगे, ब्रूज का डिटर्मिनेशन, मतलब ब्रूज का डिटर्मिनेशन करते हुए हम ये दोनों इन्फॉर्मेशन को फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पर ऑप्शन में गलत है, ऑप्शन में गलत ये है कि ऑप्शन जो यहाँ पर बने हुए हैं वो इस तरह से बने हुए हैं कि कौन-कौन से इन्फॉर्मेशन को हम डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन नंबर बी है यहाँ पर, बट क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सी इन्फॉर्मेशन हम जो है हम डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं, तो उसके लिए ऑप्शन हो जाएगा option number 1 and option number 3, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर है, थोड़ा सा ऑप्शन में गलत है। आगे मूव करते हैं, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, if a bruised part of a dead body is visualised is in green colour, मतलब जो आपका विजुअलाइज्ड, अ, बॉडी का इस कलर, मतलब जो डेड बॉडी का जो ब्रूज्ड पार्ट है वो आपका ग्रीन कलर का विजुअलाइज हो रहा है, तो वो आपको क्या इंडिकेट करता है, कितने टाइम का वो ब्रूज कॉज हुआ होगा वो आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले ऑप्शंस पर जाएं तो यहाँ पर जो आपका लास्ट ऑप्शन है 0 टू 2 डेज़, तो 0 टू 2 डेज़ में जो सबसे पहले आपको कलर विजुअलाइज होगा वो पहले आपको रेड होगा। फिर नेक्स्ट 2 टू 5 डेज़ में जो आपको कलर विजुअलाइज होगा वो आपका डार्क ब्लू होगा या फिर ब्लैक होगा। इसके बाद में जो आपका कलर चेंज होगा, यानी कि 5 टू 7 डेज़ की बात करें तो यहाँ पर ये कलर आपको आपका ग्रीन कलर का नज़र आएगा। उसके बाद में अगर हम बात करें 7 टू 10 डेज़ तो यहाँ पर ये कलर आपको येलो कलर का नज़र आएगा। लास्ट 10 टू 14 डेज़ की बात करें तो यहाँ तक आते आते आपका जो wound होता है, जो ब्रूज होता है वो थोड़ा थोड़ा ठीक होने लगता है, तो ये हल्का सा ब्राउन कलर नज़र आएगा या फिर आपका नॉर्मल हो जाएगा, आपकी जो स्किन का कलर होगा वैसा ही आपको नजर आएगा। यानी कि आपका ब्रूज जो रहता है अप्रॉक्सीमेटली 2 वीक्स तक कम्प्लीटली ठीक हो जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है ग्रीन कलर विजुअलाइज हो रहा है तो वो आपको बता देगा कि आपका जो wound है वो 5 से 7 दिन पहले कॉज हुआ होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, और बाकी जो कुछ मैंने बताया है वो यहाँ पर आपके सामने चार्ट के फॉर्मेट में अवेलेबल है, ठीक है। और 2 टू 5 डेज में आपको पर्पल, डार्क ब्लू या फिर ब्लैक, यानी कि पर्पल वाला भी इंक्लूडेड है इसी में। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा, यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा। अब हम आगे मूव करते हैं। बेसिकली यहाँ पर वीडियो तो खत्म हो चुका है। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पर, नहीं TELEGRAM CHANNEL पर नहीं, आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी। ये आपकी वेबसाइट की लिंक है, डायरेक्टली आप गूगल पर सर्च करेंगे Savvy forensics quiz, तो आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी, ठीक है। और उसके अलावा बाकी की पीडीएफ्स के लिए आप टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। और कुछ वैकेंसीज वगैरह के लिए मैंने अभी आज ही दो वीडियो अपलोड करे हैं वैकेंसी के, तो उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। अगर आप लोग एलिजिबल हो तो ज़रूर से उनको अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। और बाकी फेसबुक और इंस्टा पर ज़रूर से फॉलो कर लीजिएगा, बहुत अच्छा कंटेंट वहाँ भी अवेलेबल है। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर देंगे ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.